अगर आप Manifestation Ki Journey में हैं तो इस खास बात का जरूर ध्यान रखिएगा, अदरवाइज आपके विश आपके डोर तक आके वापस चली जाएगी। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा। एक एक पॉइंट नोट करना है, याद रखना है और फॉलो भी करना है। अदरवाइज आप बहुत सारी टेक्निक फॉलो करेंगे, रिचुअल करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, सब कुछ करने के बाद भी आपकी विश आपको नहीं मिलेगी। अगर चाहते हैं कि आप जो भी कर रहे हैं उसका रिजल्ट आपको पॉजिटिव मिले तो ये वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। Hello and hi to all my beautiful people, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं। सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपने अपने सोल पर्पस की ओर आगे बढ़ रहे हैं। आज की वीडियो का टॉपिक आप सबके लिए बहुत खास है। जो लोग भी इस वीडियो को क्लिक कर चुके हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। इस वीडियो में आप जानने वाले हैं कि जिस विश के लिए आप अपना पूरा फोकस लगा रहे हैं, हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, वो विश अगर आपकी एक ऐसी आदत जो आप नहीं छोड़े तो आपकी विश नहीं मिलेगी। तो आप ये जानने वाले हैं कि वो कौन सी आदत है, क्या करना है, कैसे करना है। अगर आप सब कुछ जानना चाहते हैं वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बगल में होगा जिसे ऑल पर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ ना तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप वीडियो को वॉच कर पाएँ। क्या करना है अगर आप किसी भी तरह के विश को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, डजेंट मैटर विश छोटी है बड़ी है, सबसे पहली चीज़ कि किसी से बताना नहीं है। ये मैं कई बार आप लोगों को बोल चुकी हूँ। जब तक आपकी विश पूरी नहीं हो जाती किसी से शेयर नहीं करना है। यहाँ तक कि पॉसिबल हो तो अपने फैमिली में भी किसी से शेयर ना करें, क्योंकि जैसे ही आप शेयर करते हैं वैसे ही आपकी आधी विश तो ब्लॉक ही हो जाती है। मतलब जो आप मेहनत कर रहे हो अब आपको दुगना करना पड़ेगा, इसलिए किसी से शेयर नहीं करना है। और सेकंड और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये कि आप ऐसे लोगों से दूरी बना के रखें जो बहुत बहुत ज़्यादा नेगेटिव हैं, और इन्हें हम एनर्जी वैम्पायर भी कहते हैं। ये आपके आसपास होंगे ना, आपको बहुत लो फील होगा। ध्यान रखिएगा, अगर ऐसे लोग आपके आसपास होंगे आपको लो फील होगा। आप कितना भी अच्छा बोलने की कोशिश करेंगे, उन्हें कितनी भी अच्छी बातें समझाएंगे, वो अपनी बातों से आपको नेगेटिव कर देंगे, लेकिन आपकी पॉजिटिव बातें उनके ऊपर कोई असर नहीं करेंगी। मैं एक कहानी के थ्रू समझाती हूँ आपको। एक गधा और एक शेर होता है, ठीक है। और गधा बोलता है कि ये घास नीले रंग की है, शेर बोलता है हरे रंग की है। दोनों में शर्त लग जाती है और वो जाते हैं जंगल के राजा के पास।
वहां पे पूछा जाता है कि घास हरे रंग की होती है या नीले रंग की होती है। तो गधा बोलता है नीले रंग की होती है, शेर बोलता है हरे रंग की होती है। तो जो जंगल का राजा होता है वो बोलता है कि हाँ, गधा सही बोल रहा है, घास नीले रंग की होती है। और गधा को इनाम मिलता है, शेर को पनिशमेंट दिया जाता है। फिर शेर पूछता है बाद में कि आप तो सब कुछ जानते थे ना कि मैं सच बोल रहा था, घास हरी होती है, फिर भी आपने मुझे पनिशमेंट क्यों दिया और गधे को आपने क्यों इनाम दिया? तो जंगल के राजा ने कहा कि मैंने गधे को इनाम इसलिए दिया क्योंकि वो गधा है और तुम शेर थे फिर भी गधे के मुंह लगे थे, अपना टाइम वेस्ट कर रहे थे। ऐसे लोगों के मुंह मत लगिए जिन्हें कुछ समझ ही नहीं आता है। उन्हें समझाने की कोशिश प्लीज मत कीजिए। पहले तो आपका टाइम जाएगा, सेकंड जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी एनर्जी। आप कितना कोशिश करते हैं तब हाई वाइब्रेशन में जा पाते हैं, और ऐसे लोगों की वजह से अगर आप लो फील करने लगे तो फिर सोचो आपका क्या होगा। इसलिए बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि जैसे ही आप ऐसे लोगों के टच में आते हैं ना, आपकी विश आपसे दूर होने लगती है, क्योंकि ऐसे लोग आपके सामने नेगेटिव बोलेंगे और कहीं ना कहीं जब कोई आपके सामने नेगेटिव बोलता है तो आप उसे सोचते हैं, फील करते हैं। इसलिए जब आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं किसी चीज़ को और उसके साथ साथ आप ऐसे लोगों से दोस्ती रख रहे हैं, बातें कर रहे हैं, उसकी बातों को फील कर रहे हैं, तो कहाँ से आपकी विश मैनिफेस्ट होगी? फिर आप शिकायत करोगे कि ये टेक्निक मेरे लिए तो बिल्कुल काम नहीं करती है, बकवास करते हो आप लोग, कुछ नहीं होता है। अरे सब कुछ होता है, लेकिन आप जो कर रहे हो पहले उसे ठीक करो। ऐसे लोग अगर आपके आसपास होंगे, आपको आसपास का वातावरण भी सही नहीं लगेगा, बहुत सैड फील होगा, ऐसा लगेगा जैसे दुनिया के सबसे ज्यादा दुखी आत्मा है आप। ऐसे लोगों के पास आप अप, अपनी कामयाबी का ढोल बजाएंगे, उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। वो ऐसी ऐसी स्टोरी सुनाने लगेंगे कि आप सब कुछ भूल जाएंगे कि आपने कितनी मेहनत करी थी तब कुछ हासिल किया है आपने। तो ऐसे लोगों से अपनी खुशियां भी शेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे लोग आपकी अच्छी चीज़ों को देख के खुश नहीं होते हैं और ये आपको भी क्लियर दिखता है, पता चलता है, तो फिर जानबूझ के गलतियां क्यों करते हैं आप लोग और फिर कहते हैं कि विश पूरी नहीं हो रही है। ऐसे लोग जब आपके आसपास होंगे, आपके साथ जो अच्छी चीज़ें हो रही होती हैं वो चीज़ें भी चेंज हो जाती है। अब हर तरफ से आपको नेगेटिव फील होगा, नेगेटिविटी अट्रैक्ट करने लगेंगे, सोचेंगे सब कुछ तो पॉजिटिव होके कर रही हूँ या कर रहा हूँ, फिर ऐसे क्यों हो रहा है? तो ऐसे इसलिए हो रहा है my dear healthy people कि आप गलत लोगों के संगत में हैं। संगत का बहुत असर होता है हमारी लाइफ पे। हम ज़्यादा जिनके साथ रहते हैं ना, उनकी चीज़ों को, उनकी बातों को मैनिफेस्ट करने लगते हैं।
इसलिए कहा जाता है कि अगर लाइफ में सक्सेसफुल बनना है ना तो अच्छे लोगों के साथ रहिए। बहुत कम है चलेगा, लेकिन बहुत ज्यादा है और नेगेटिव है नहीं चलेगा। आज के डेट में बहुत सारे लोगों की आदत है जलाने के लिए स्टेटस लगाना। क्यों जलाना है भाई, किसे जलाना है? और आप जला के खुद के लिए क्या करा रहे हो? नेगेटिविटी मैनिफेस्ट करा रहे हो, और क्या ये आप सही कर रहे हो? तो ये गलती भी आपको नहीं करनी है। अब बहुत सारे लोगों के सवाल होते हैं कि मैम ऐसे लोग तो घर में ही हैं तो क्या करें? तो सिंपल सी बात है भाई, उन्हें कम टाइम देना है। एक मिनट दीजिए, दो मिनट दीजिए, जहां आप दो घंटे दे रहे थे। बोल दीजिए ना काम है, बोल दीजिए मुझे ये बातें नहीं सुननी है, क्योंकि जब आप सामने से एक दो बार बोलेंगे तो वो इंसान खुद ही आपसे दूरी बना लेगा। और ऐसे लोग दूर रहें ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जब आप ऐसे लोगों से दूरी बनाएंगे ना, आपकी लाइफ में वैसे लोग आकर्षित होंगे जिस तरह के आप हो, जिस तरह के इंसान आप डिजर्व करते हो। तो I hope कि आपकी समझ में आया होगा। और हाँ गाइस, एंजल थेरेपी कोर्स से बहुत बहुत सारे लोगों की लाइफ चेंज हो रही है और मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि जब आपकी वजह से किसी की लाइफ में खुशियाँ आती हैं, प्यार आता है, पैसे आते हैं और वो लोग आपसे शेयर करते हैं, सोच के देखो कितना अच्छा लगता है। अगर आप भी अपनी लाइफ में ये सब कुछ बैलेंस में चाहते हो तो आज ही एंजल थेरेपी ज्वाइन करो, आपकी लाइफ में भी हर रोज मैजिक होगा। इसे ज्वाइन करने के लिए इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए और वहां पे मैसेज कीजिए, इंस्टेंट आपको आंसर मिलता है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Always blessings, bye.